नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, कल कल ही आपने खबर सुन सुन लिया होगा और इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के माध्यम से कई सारे बच्चे हमसे जो है कह रहे थे कि भैया आप अपनी तरफ से एक वीडियो प्रोवाइड करा दीजिए, क्या ऐसा है, ऐसा क्यों किया गया है, इसके बारे में आप डिस्कस कर दीजिए, क्या आगे की प्लानिंग सरकार की रहने वाली है, ऐसा क्यों कराया जा रहा है, प्राइवेटाइजेशन की लोग अफवाहें इधर उधर चल चल रही हैं जिससे बच्चों का मन व्यथित हो रहा है, उन सारी चीज़ों की जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो निश्चित रूप से अगर आप पहली बार चैनल पे आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, है ना, और अपने मित्रों तक आप चाहें तो इसे शेयर भी कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात, मैं जब से यह वीडियो मतलब कि यूट्यूब पर आना प्रारंभ किया उस समय 21 बैच का बच्चा जो है डीएलएड या बीएड करने वाला था, तो 21 बैच के काफ़ी सारे छात्र हमसे जुड़े हुए हैं। यह वीडियो यह वीडियो कब तक आपके बीच जाता है कि आप सभी लोग जानते हैं कि UP TET और CTET जो होता है, UP TET की बात इस वजह से कर रहा हूं क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो TET exam होता है उसे UP TET बोलते हैं। वैसे टेट का मतलब होता है टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट एक केंद्र लेवल पर होता है उसे CTET बोलते हैं, और राज्य स्तर पर जो होता है जैसे उत्तर प्रदेश में होगा तो UP TET बोलेंगे, यू उत्तराखंड में होगा तो यूके टेट बोलेंगे, राजस्थान में होगा तो उसे रीट का नाम दे देते हैं, पंजाब में होगा तो उसे पंजाब टेट का नाम दे देते हैं। इस तरीके से इसका अलग अलग राज्यों के अनुसार भी राज्य अपने अनुसार जो है TET exam करवाती है। तो मित्रों इक्कीस बैच के ज़्यादातर बच्चे जुड़े हुए हैं। कई मतलब कि डीएलएड करने वाले बच्चों का तो अभी फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट ही नहीं आया है। बीएड करने वाले बच्चे जहाँ पे सेमेस्टर वाली प्रक्रिया है वहाँ पर सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा हो चुकी है, शायद अभी रिजल्ट नहीं आया है। और ऐसा कहें तो काफ़ी लोग जो है प्रथम प्रथम वर्ष धीरे धीरे अपना कंप्लीट करने वाले हैं, तो उन लोगों के काफ़ी सारे क्वेश्चन आए, भैया क्या हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मैं आपको, वैसे तो आपने पढ़ा ही होगा, मैं आपको स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगा के दिखा देता हूँ क्योंकि मैं भी अगर वीडियो बना रहा हूँ तो निश्चित रूप से वीडियो का एक साक्ष्य मैं आपको देना चाहता हूँ। अब देखिएगा, इसमें जो है, हाँ, इसमें जो है लिखा गया है, बिल्कुल क्लियरली लिखा गया है, it is clear from, दो वाले पर देखिएगा, it is clear from the order passed by the honourable Supreme Court of India that a candidate who has been admitted, who has been admitted in any of the TTC, TTC, TTC का फुल फॉर्म यहाँ पर मैंने लिखा है, टीटीसी का मतलब होता है टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स। क्या होता है? टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स, ठीक है, teachers training course. Teachers training course में कोई भी बच्चा टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स में एडमिशन लिया है and undergoing the teacher training, और टीचर ट्रेनिंग कर ही रहा है अभी, Can be said the pursuing, जिसे हम परस्यूइंग कहते हैं, अर्थात उन्हें कहते हैं, क्या कहा जाता है हिंदी में, अरे कुछ बोला जाता है परस्यूइंग को हिंदी में, अभी मेरे मुख में था, बोल नहीं पा रहा हूँ। Pursuing such teacher training course and the fair reading of class पाँच of the NCTE guidelines, a person who has been admitted in TTC and is pursuing, he has he he can appear in the TET examination. ठीक है, अर्थात इसका सीधा सा मतलब यह है कि आपने अभी अभी एडमिशन लिया है किसी भी टीटीसी में, चाहे बीएड कर रहे हैं, चाहे जेबीटी कर रहे हैं, चाहे बीटीसी कर रहे हैं, चाहे डीएलएड कर रहे हैं, चाहे डीएड कर रहे हैं, चाहे बीएलएड कर रहे हैं, कोई भी टीचर से संबंधित आप कोर्स कर रहे हैं तो आप निश्चित रूप से टेट या CTET exam में पार्टिसिपेट हो सकते हैं। इसका मतलब यही है, ठीक, टीटीसी का मतलब यही होता है। ठीक है, कुछ लोग कह रहे थे भैया टीटीसी का मतलब बीटीसी तो नहीं है, टीटीसी का मतलब बीटीसी नहीं है, किसी भी कोर्स जो टीचर से संबंधित हो उससे जो है टीटीसी का मतलब होता है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। एनसीटीई का गाइडलाइन के अनुसार जो है सभी को मौका दिया जाता है, सभी को मौका, ठीक है, सभी को मौका दिया जाता है। आप चाहे प्रथम सेमेस्टर में हो, चाहे द्वितीय सेमेस्टर में हो, चाहे तृतीय में हो, सबको मौका दिया जा रहा है। अब इस, इस मौके, इस मौ, मतलब मौका दिया जाने का लाभ क्या होगा? लाभ ये होगा कि हर एक बच्चा जो है TET exam दे लेगा, जो उत्सुकता उसके अंदर होती है वह उत्सुकता उसके अंदर रहे, मतलब कि रहेगी और निश्चित रूप से TET exam दे करके अपने आप को रिलैक्स फील कराएगा। ठीक है, ये इसका लाभ है। इसका हानि क्या होगा? हानि मैं बता दूं, इसका हानि ये होने वाला है, जैसे कि ज़्यादातर छात्र छात्राएं हमारे 21 बैच के जो है सेकंड सेमेस्टर में हैं, ठीक है, और सेकंड सेमेस्टर में हैं तो उस सेमेस्टर की पढ़ाई छोड़ करके अब क्या पढ़ेंगे, अब वो TET exam की तैयारी करेंगे, चाहे वो CTET की तैयारी करें, चाहे वो टेट की तैयारी करें। ठीक है, अब अपने सेमेस्टर की परीक्षा को छोड़ करके टेट या CTET, CTET exam की तैयारी करेंगे, जो कि उनके लिए घातक साबित होगा। घातक क्यों साबित होगा? क्योंकि वो टीचर बनने का सपना देख रहे हैं अपने सेमेस्टर की पढ़ाई को छोड़ करके। निश्चित रूप से अगर आप सेमेस्टर फेल हो जाते हैं, दो एक सब्जेक्ट में बैक लग जाता है, तो आप उस समय को याद करिए आप कहाँ होंगे। ठीक है, आप कहाँ होंगे। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपको टेट CTET की तैयारी नहीं करनी चाहिए, करनी चाहिए, लेकिन हाँ आप अगर आ, मतलब कि आपका सेमेस्टर एग्जाम है और आप सेमेस्टर एग्जाम को पहले टारगेट करके पूरा करिएगा, है ना। अगर पहली बार में कुछ लोग कह रहे थे भैया पहली बार में अगर टेट नहीं निकलेगा तो मेरा तो मतलब कि परिवार वाले कहेंगे आप पढ़ने में कमज़ोर हो, ऐसा कोई बात नहीं है। ज़िंदगी अभी जैसे कि आप शुरुआत करते हैं तो बहुत ज़्यादा मौका आपको मिलने वाला है, है ना। ये इससे हानि होने वाली है, सबसे बड़ी हानि होगी ना, काफ़ी बच्चे जो है अपने सेमेस्टर की परीक्षाओं को छोड़ करके केवल और केवल इसी में ध्यान लगा देंगे, जो कि उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत होगा, ठीक है, आगे के लिए। और मैं बता दूं इससे लाभ सरकार को क्या होने वाला है, इससे सरकार को लाभ ही होने वाला है। अभी तक क्या होता था, अभी तक लगभग 22 लाख फॉर्म पड़ते थे। कितने पड़ते थे? 22 लाख फॉर्म पड़ गए UPTET में। अब क्या होगा जानते हैं, उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ, CTET में तो बहुत ज़्यादा पढ़ते होंगे, UPTET की बात कर रहा हूँ, अभी 22 लाख 23 लाख फॉर्म पड़ते थे। अब ये फॉर्म की संख्या बढ़कर के कितनी हो जाएगी जानते हैं? अब ये फॉर्म की संख्या बढ़कर के 35 लाख हो जाएगी।
ठीक है। और एक मतलब प्राइमरी का आप दे रहे हैं छः सौ रुपया, दोनों का देंगे, प्राइमरी और जूनियर दोनों का टेट देंगे तो आपको बारह सौ रुपया देना पड़ेगा। इससे क्या होगा, सरकार के राजस्व में वृद्धि होगी। मैं सीधा सीधा बोल देता हूँ, इससे सरकार के राजस्व में वृद्धि होगी और बच्चे भी इससे लाभान्वित होंगे। ऐसा नहीं है बच्चा लाभान्वित नहीं होगा, बच्चा भी लाभान्वित होगा, है ना। तो होने वाला है और ऐसा आप अगर करते हैं तो आपको भी फायदा होगा। लेकिन आप अपने सेमेस्टर वगैरह की पढ़ाई में जो है अपना ध्यान जरूर दीजिएगा, क्योंकि अभी BTC या डीएलएड, यूपी डीएलएड प्रथम सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है। रिजल्ट आने के बाद लोगों को पता चल जाएगा कि कितना पढ़ना चाहिए। वास्तव में थोड़ा बहुत पढ़ना चाहिए या थोड़ी सी मेहनत करनी चाहिए, है ना। आगे बताता हूँ UPTET कब तक हो जाएगा। मित्रों UPTET अब की बार जो 2022 में होने वाला है ना, 2022 में होने वाला है, उसका फॉर्म वगैरह जो एक्सपेक्टेड है वो अक्टूबर में है। कब है? अक्टूबर में आपका फॉर्म आ सकता है। और जो आपकी परीक्षा एक्सपेक्टेड है, जो आपकी परीक्षा एक्सपेक्टेड है वो जनवरी में हो सकती है, ठीक है। जनवरी से पहले आपकी परीक्षा लगभग नामुमकिन है। जनवरी में UPTET की परीक्षा हो सकती है, ठीक है। और CTET की बात करें, जो केंद्र स्तर की परीक्षा होती है, केंद्र स्तर की जो CTET होता है, यह जो है फॉर्म ज़्यादा से ज़्यादा अगस्त के लास्ट तक आ सकता है, ठीक है। अगस्त के लास्ट तक इसका फॉर्म आ सकता है, या यूँ कहें सितंबर के प्रथम सप्ताह भी जा सकता है। और CTET की परीक्षा आपकी दिसंबर में हो सकती है, ठीक है। आपकी CTET की परीक्षा दिसंबर में हो सकती है। मैं ये कहूँगा कि अगर आपकी तैयारी, ठीक है, अगर आपको लगता है कि आप केवल और केवल जांच करने के लिए जा रहे हैं तो आप स्टेप ले सकते हैं, जांच जरूर करिएगा, अपने आप को जज करिएगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि यार मेरे को डीमोटिवेशन फील होगा तो आप ऐसा मत करिएगा, आप अपने सेमेस्टर की तैयारी करिएगा, क्योंकि मौका बहुत मिलेगा ना। काफ़ी बार होता है, 2017 बैच के बच्चे अब तक 5 बार टेट और CTET पास कर चुके हैं, अभी उन्हें शिक्षक भर्ती ही नहीं मिली है, है ना। एक से एक बारूद बच्चे बैठे हुए हैं, है ना। आगे मैं बात करूँ, शिक्षक भर्ती में सम्मिलित हो सकते हैं। अच्छा, कुछ बच्चे ये कह रहे थे भैया अगर हम यू इक्कीस बैच के हैं और 2022 वाला TET exam हम पास कर लेते हैं, 2023 में अगर वैकेंसी आ जाती है, क्या हम उसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे? आप उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आप उसमें नहीं पार्टिसिपेट कर पाएंगे। आप शिक्षक भर्ती में तभी पार्टिसिपेट कर सकते हैं जब आपके फाइनल, फाइनल ईयर का, या यूँ कहें जब आपके फाइनल ईयर का रिजल्ट आ जाए, या यूँ कहें तो चतुर्थ सेमेस्टर जो भी आपका फाइनल है, चतुर्थ सेमेस्टर आपका फाइनल है, चतुर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट आपके पास हो जाना चाहिए, तभी जाकर के आप जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसमें, शिक्षक भर्ती में। UPTET तो अब हर कोई दे ले, दे लेगा, ठीक है। यही इसका सार था। और क्या फ़ायदे होने वाले हैं, क्या नुकसान होने वाले हैं, आप अपने सेमेस्टर की पर-, प-, पढ़ाई को जो है लचर मत रखिएगा, ठीक है। इसके चक्कर में आप लचर कर दें, अ, अगर वहाँ पे आप फेल हो जाते हैं तो फिर टेट पास होकर के आप क्या करेंगे, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और मैं आपको डिमोटिवेट भी नहीं कर रहा हूँ, आप अपने आप को जज करिए, अच्छे से पढ़ाई करिए, जहाँ भी आप पढ़ रहे हैं, जैसे भी पढ़ रहे हैं, पढ़ाई में दिन रात एक कर दीजिए, क्योंकि वर्तमान के समय में बता दूँ कि कंपटीशन आगे आने वाले समय में और भी हाई होगा। अभी आज आप देख रहे हैं कंपटीशन का लेवल, आने आने वाले समय में ना कंपटीशन और हाई होगा। जैसे कि आप अगर 25-26 साल के होंगे ना, जो इक्कीस साल का बच्चा आपके साथ तैयारी कर, मतलब कि आप 25-26 के हो गए और इक्कीस साल का बच्चा जो आपके साथ बैठेगा उसका माइंड आपसे कहीं ना कहीं बेहतर रहेगा। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। जो यूथ निकल करके अब सामने आ रहे हैं, जैसे कि आप और हम यूथ हैं इस समय, हम पहले के ज़माने के जो परीक्षार्थी रहे होंगे हम उनसे थोड़ा सा आगे हैं। लेकिन आप जब सत्ताईस अट्ठाईस की एज के होंगे ना, तो जो इक्कीस बाईस का एज का लड़का होगा तो वो आपसे भी बेहतर होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, कैसी लगी यह वीडियो ज़रूर बताइएगा, और आपको कैसा फील हो रहा है, आप TET exam में पार्टिसिपेट कर सकते हैं या आपको कैसा फील हो रहा है। और कुछ लोग कहेंगे कि भैया इसके लिए कुछ आप करिए, तो मैं बिल्कुल अच्छी तरीके से कार्य कर रहा हूँ। एक वीडियो दो वीडियो जो भी मैं दे सकता हूँ आपके लिए देने का प्रयास करूँगा, ठीक है। और बाकी के जितना भी आप कर सकते हैं अपने स्तर से आप करिएगा। CTET वगैरह टेट वगैरह बहुत बड़ी परीक्षा नहीं होती है, आसानी से आप पास हो जाएंगे। नब्बे नंबर कोई ख़ास बात नहीं होता है, हंसते खेलते आप पास हो जाएंगे और आपके पास जो है टेट का सर्टिफिकेट हो जाएगा। लेकिन उससे आपको खुशी नहीं होनी है, आपको फाइनल सिलेक्शन लेना है तो आपको जी जाने करना पड़ेगा, अनवरत पढ़ाई करनी पड़ेगी, निरंतरता आपको बरकरार रखनी पड़ेगी। अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो मैं आपको एक ही मूल मंत्र दूंगा कि आप पढ़ाई से दूर मत हटिएगा। आपके अं-, आपके ऊपर कितनों भी आर्थिक स्थिति खराब हो जाए या कुछ भी हो जाए, है ना, आप कुछ भी करके अपने परिवार का पालन पोषण करें या कुछ भी करें, आपके सामने कुछ भी स्थिति आ जाए, लेकिन आप पढ़ाई को मत छोड़िएगा। आप अनवरत एक दो घंटे तीन घंटे आप पढ़ाई को देने का प्रयास करिएगा, ठीक है। प्रयास तो प्रयास तो आप कर ही सकते हैं और देने का प्रयास भी करना है। अगर आप छोड़ देते हैं तो आप कहीं के नहीं होंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। हमारे कई लोग ऐसे हैं जिनसे मैंने बात किया, उन्होंने दो तीन साल पढ़ाई छोड़ दिया, आज वो टेट नहीं पास हो रहे हैं, लगातार दस दस पाँच पाँच छः छः बार से टेट फेल हो रहे हैं। उसका कारण यही है कि उनका पढ़ाई से वास्ता ख़त्म हो गया। जिस दिन पढ़ाई से वास्ता आप ख़त्म कर लेंगे उस दिन पढ़ाई आपसे वास्ता ख़त्म कर लेगी, इस ये बात सत्य है, है ना। तो आपको निरंतरता नहीं छोड़नी है, बस इस बात को ध्यान रखिएगा। आज आपको सफलता नहीं मिलती है कोई बड़ी बात नहीं है, मुकद्दर जब होगा मिलेगा, है ना। लेकिन अगर आपने पढ़ाई छोड़ दिया तो मुकद्दर भी आपका साथ छोड़ देगा, ठीक है। यह वीडियो कैसी लगी बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और डीएलएड सेकंड सेमेस्टर के बैच जितने भी बच्चे हैं उनके लिए मैं शॉर्ट नोट्स वीडियो प्रोवाइड कराना प्रारंभ कर दिया हूं। बहुत जल्द इस वीडियो का अपलोड होने के बाद वो भी वीडियो आपके बीच जाने वाला है, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।